अस्सलाम वालेकुम, आप सबको मैं welcome करता हूं हमारी webdevelopment की पहली क्लास में। और आज की जो क्लास होने वाली है थोड़ी डिटेल होगी, थ्योरेटिकल क्लास होगी। मैं आपको पूरे कोर्स का इंट्रो दूंगा क्योंकि ये थोड़ा सा लंबा कोर्स है ड्यूरेशन का, तो मैं चाहता हूं कि पहले ही आपको बता दिया जाए कि इसमें क्या क्या चीज़ें हम स्टडी करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। ठीक है, मेरी मतलब पूरी कोशिश होगी कि आप अच्छे से हर चीज़ बताई जाए, क्योंकि ये वो फील्ड है जो बहुत सारे लोगों को डिफ़िकल्ट लगती है। बहुत सारे लोग स्टार्ट करते हैं पर फिर बाद में क्विट कर जाते हैं, छोड़ जाते हैं, क्योंकि कहते हैं कि ये बहुत हार्ड है या उनको काफ़ी डिफ़िकल्ट लगती है, समझ नहीं लगती है, तो वो क्विट कर देते हैं। तो मेरी ये चीज़ होगी कि इसमें आपको बहुत ही ईजी करके समझाया जाए। और आपको पहले तो मैं आज पूरे कोर्स का इंट्रो दूंगा कि आगे हम क्या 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 किस तरीके से पढ़ेंगे, उसके बाद ताकि आपको आइडिया लग जाए, फिर आप अपने शौक से इस कोर्स में कंटिन्यू करना चाहते हैं तो मोस्ट welcome, otherwise आप इसको यहीं पे क्विट कर सकते हैं। हमने इसका WhatsApp group भी बनाया है जहाँ पे हम क्वेश्चन आंसर सेशंस करेंगे, इसके बारे में हम स्टडी करेंगे और असाइनमेंट्स वगैरह भी देंगे। तो अगर आप उस WhatsApp group में ऐड होना चाहते हैं तो आपकी स्क्रीन पर हमारा नंबर शो हो रहा होगा, इस पर आप मैसेज करें तो आपको उस ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। मैं आपको आज की क्लास के बारे में चीज़ें बताता हूँ। देखें, इस कोर्स में, webdevelopment course में हम आपको फुल स्टैक डेवलपर बना रहे हैं, कोई फ्रंट एंड डेवलपर नहीं या बैक एंड डेवलपर नहीं बना रहे। आपको दोनों ही चीज़ें आएंगी, मतलब कंप्लीट डेवलपर आपको बनाया जा रहा है, तो जिसको फुल स्टैक डेवलपर कहते हैं। आप इस कोर्स करने के बाद इंशाल्लाह फुल स्टैक डेवलपर बन जाएंगे। इसमें आपको देखें बताया गया है basic requirements to build a website. एक बेसिक रिक्वायरमेंट्स वेबसाइट बनाने के लिए आपको 3 लैंग्वेजेस की ज़रूरत पड़ती है। पहले तो वो है HTML, JS, CSS। तो फ्रंट एंड लैंग्वेजेस हैं ये, जावास्क्रिप्ट बैक एंड में भी यूज़ हो जाती है। HTML hypertext markup language क्या है अभी हम समझेंगे, don't worry. ये 3 लैंग्वेजेस आपका जो सामने व्यू दिखता है वेबसाइट का, खास करके उसको हैंडल करने में काफ़ी आपको हेल्प देती हैं। हम सबसे पहले HTML के बारे में पढ़ते हैं। HTML एक हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज है जिसमें आप किसी भी वेबसाइट के, ऐसा समझ लें, स्केच को तैयार करते हो, उसके जो जैसे आप ऐसे कह सकते हैं जिसका स्केलेटन हम डिज़ाइन करें बॉडी का, तो ऐसे ही आप वेबसाइट का स्केलेटन डिज़ाइन करते हो। उसके बाद इसको हम और डिटेल में पढ़ेंगे, फिलहाल आपको मैं जस्ट शॉर्ट इंट्रो दूंगा। उसके बाद हम CSS को पढ़ेंगे, जिसको कहते हैं कैस्केडिंग स्टाइल शीट। अब आपने फॉर एग्जांपल बॉडी का स्केलेटन बना दिया, अब आपको उसको कपड़े पहनाना है, खूबसूरत करना है, तो उसी तरीके से वेबसाइट को खूबसूरत करने के लिए कलर्स, डिज़ाइंस, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं कैस्केडिंग स्टाइल शीट, CSS आप यूज़ करेंगे।
उसके बाद हम जावा स्क्रिप्ट यूज़ करेंगे लॉजिक के लिए कि अगर आपकी वेबसाइट में लॉजिक क्या हो, अगर यूज़र यहाँ पे फॉर एग्जांपल सबमिट के बटन पे क्लिक कर रहा है तो वो डेटा कहाँ जाएगी, इस टाइप की लॉजिक्स जो होती हैं, या ये बटन दबाने से क्या उसको दिखाना है, तो इस टाइप की लॉजिक्स जो हैं आप जावा स्क्रिप्ट की मदद से डिक्लेयर कर रहे होते हैं। यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल बनाया हुआ है। देखें HTML से आप स्केलेटन बनाते हैं, जो कि आपके सामने देखें एक स्केलेटन इस कार का बना हुआ है। उसके बाद CSS से आप इसको इस तरह के स्टाइलिश बना देते हैं, आप पूरा उसको कलर वगैरह फिल करके बहुत ही स्टाइलिश बना देते हैं। जावा स्क्रिप्ट इसकी लॉजिक होता है कि फॉर एग्जांपल जो कार का व्हील होता है इसको कैसे मूव करना है, अगर हम उसको उसकी गियर चेंज कर रहे हैं तो क्या हो जाए कार में, मतलब ये सारे जो इंस्ट्रक्शन होते हैं वो आपके जावा स्क्रिप्ट जो लॉजिक वेबसाइट की होती है कि इधर हम क्लिक करें तो क्या हो, तो आपकी लॉजिक जावा स्क्रिप्ट डिसाइड करती है। सो इन देखें जो आप फाइल्स बनाते हो HTML की, तो इनकी एक्सटेंशंस होती हैं, जैसे कि एडोब की आप फाइल बनाते हो, इलस्ट्रेटर की तो वो .ai होती है, फोटोशॉप की बनाते हो तो .psd, Excel की बनाते हो तो .xlsx। तो इस तरीके से एक्सटेंशन जो होती है जिसमें फाइल आपकी सेव हो रही होती है, उसके लास्ट में एक डॉट दे के उस फाइल की एक्सटेंशन आ रही होती है। तो HTML की फाइल आप जब सेव करते हैं तो लास्ट में आप लिखते हैं .html, ताकि उसको पता चले कि आपके कंप्यूटर की HTML की फ़ाइल है। अगर आप जावा स्क्रिप्ट की फ़ाइल सेव कर रहे हैं तो आप लिखते हैं .js। अगर आप CSS की फ़ाइल सेव कर रहे हैं तो आप लिखते हैं .css। तो ये तीन इनकी एक्सटेंशन है। उसके बाद हम स्टार्टिंग में इस कोर्स में HTML को 80% स्टडी करेंगे फ़िलहाल के लिए। उसके बाद हम 60% CSS को स्टडी करेंगे, 50% हम जावा स्क्रिप्ट को स्टडी करेंगे। ये नहीं कह रहा कि पूरा स्टडी नहीं करेंगे 100%। फिलहाल हम HTML को 80% पढ़ के मूव करेंगे CSS पे, CSS को 60% पढ़ के हम जावा स्क्रिप्ट पे मूव करेंगे, और इन तीनों को सीखने के बाद हम कुछ वेबसाइट्स बिल्ड करेंगे, फिर हम वापस इनको स्टडी करेंगे, इनका जो रहा गया हिस्सा है वो हम कंप्लीट करेंगे। ऐसा नहीं कि हम छोड़ देंगे, पर हम शुरुआत ऐसे करेंगे ताकि आप कुछ चीज़ें बनाना सीख जाओ। अगर एक चीज़ आप HTML पे ही 100% करने में 3-4 महीने गंवा दो तो फ़ायदा नहीं है। उससे अच्छा है कि आप इनको तीनों को अगर जितना सीखना ज़रूरी है, मस्ट है, उतना सीख लें और एक वेबसाइट बनाना सीखें फ़िलहाल, ताकि आप प्रैक्टिस कर सकें। आपको तीनों चीज़ें आ जाएंगी तो आप प्रैक्टिस कर सकेंगे। फिर आप आहिस्ता आहिस्ता इनको कंप्लीट भी करेंगे। हम इनको कंप्लीट फिर आहिस्ता आहिस्ता करते जाएंगे। प्रोजेक्ट्स जो हम बनाते जाएंगे उसमें हम इनके टैग्स यूज़ करते जाएंगे और इनको हम 100% कर लेंगे। अब देखें एक आम वेबसाइट काम कैसे कर रही होती है, ये समझना बहुत ज़रूरी है एक वेब डेवलपर के लिए। अब ये मैंने यहाँ पर यूज़र लिखा हुआ है, आपको ध्यान से देखना है। जो यूज़र आता है वो क्या करता है, जो भी टाइप करता है अपने ब्राउज़र में, फॉर एग्जांपल उसने कुछ भी टाइप किया, उसने कहा मुझे देखना है www.google.com, तो अब वो क्या करेगा आपका कंप्यूटर वो उस डेटा को लेके आएगा सर्वर के पास।
सर्वर क्या करेगा, बैकएंड में जाएगा, जहां पर आपका डेटाबेस पड़ा है डेटाबेस में जाएगा। डेटाबेस में उसकी क्या कोडिंग स्टोर है उस पेज की, जो पेज दिखाना है वो कोडिंग उठाएगा और नीचे आके एक इंडेक्स HTML file बनाएगा। ठीक है, इंडेक्स HTML। उस इंडेक्स HTML में तीनों लैंग्वेजेस कंपाइल कर दी जाती हैं। वो बैकएंड से जो भी डेटा लाता है, HTML, CSS, JavaScript तीनों उसका फ्रंट जो फिर फ्रंट व्यू होता है जो दिखाना होता है यूज़र को, वो डिजाइनड होता है ऑलरेडी। तो वो तीनों आपस में कंपाइल होकर इंडेक्स HTML में आ जाती हैं और इंडेक्स HTML एक फाइल बन जाती है। और वो फाइल सर्वर क्या करता है, वापस भेजता है ब्राउज़र को। ठीक है, ब्राउज़र डिटेक्ट करता है कि ये एक इंडेक्स HTML file है, वो फिर दिखाता है वही इनपुट आउटपुट यूज़र को। मतलब यूज़र ने गूगल सर्च किया फॉर एग्जांपल google.com, तो वो इस तरीके से प्रोसेस होगा कि सर्वर में जाएगा, सर्वर डेटा उठाएगा डेटाबेस से, बैकएंड से, फिर वो इंडेक्स HTML file बनाएगा तीनों लैंग्वेज को कंपाइल करके, फिर फाइल देगा ब्राउज़र को। ब्राउज़र आपको दिखाएगा कि आपने क्या सर्च किया है और आपके सामने क्या शो हो रहा है। ये बहुत सेकंड्स में आपको शो हो जाता है, पर ये इसके पीछे का प्रोसेस ये हो रहा होता है। नीचे देखें लिखा हुआ है always backend decide what response we have to send to the user. हमेशा बैकएंड डिसाइड करता है कि हमें यूज़र को क्या दिखाना है, क्या भेजना है उसको रिस्पॉन्स में। तो बैकएंड से ही आपकी लैंग्वेज जो चीज़ भेज रही होती है वही आपको फ्रंट एंड दिखा रहा होता है। अब देखें IDE क्या है। हम जो सॉफ्टवेयर यूज़ करेंगे वेब डेवलपमेंट के लिए, कोडिंग के लिए, उसको IDE भी कहा जाता है। वेब डेवलपमेंट में अगर हम कोई सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं तो उसको IDE भी कहा जाता है। IDE का फुल फॉर्म है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। ये आपने सुना होगा, जो डेवलपमेंट का थोड़ा बहुत जानते हैं या जो उनके चैनल फॉलो करते हैं तो ये नाम आपने सुना होगा। तो कल को अगर मैं IDE कहूँ तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे IDE क्या है। तो ये चीज़ें बताना ज़रूरी हैं जो कि आगे मैं यूज़ करूँगा तो आप लोग फिर कंफ्यूज रहेंगे। तो IDE आपके सॉफ्टवेयर को कहते हैं जो सॉफ्टवेयर आप यूज़ कर रहे होते हैं वेब डेवलपमेंट के लिए। ठीक है, तो इसमें मैंने डिटेल भी इसकी लिख दिया, अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। बेसिकली जो सॉफ्टवेयर आप अगर नॉर्मल नोटपैड में कोडिंग करते हैं तो वहाँ पे आपको फैसिलिटीज़ कम मिलती हैं। दूसरे जो बने बनाए सॉफ्टवेयर हैं कोडिंग के लिए उसमें आपको हेल्प मिलती है। कुछ सॉफ्टवेयर मैंने मेंशन कर दिए हैं, विजुअल स्टूडियो, पाईचार्म वगैरह, तो इस टाइप के यहाँ पर अवेलेबल हैं। हम आगे आते हैं, देखें विजुअल जो स्टूडियो कोड है, मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा। ये लिखा हुआ है why Notepad is not recommended for web development. देखिए नोटपैड जो आपका सिंपल एडिटर है, टेक्स्ट एडिटर, किसी टाइम में, आज से काफ़ी टाइम पहले इसमें वेब डेवलपमेंट होती थी, अभी भी होती है, पर ये मतलब रिकमेंडेड नहीं है। क्यों नहीं है? देखें आपको हर चीज़ खुद से लिखनी पड़ती है, हर टैग, हर डेटा जो आपकी होती है वो पूरी डेटा आपको खुद से लिखनी पड़ती है, कोई भी आपको हेल्प नहीं मिल रही होती नोटपैड में। तो आपको हर कोड याद होना चाहिए, कोई एरर आता है तो आपको खुद सॉल्व करना पड़ेगा, मतलब कोई भी आपको फैसिलिटी नहीं मिलती नोटपैड में, तो इसलिए रिकमेंड नहीं है।
मतलब आप अगर एक काम आप किसी अच्छे आईडी में कर रहे हो तो वही काम आप अगर अच्छे आईडी में करोगे तो 15 मिनट 20 मिनट में होगा। अगर नोटपैड में कोई वही उसमें एरर आ गया, कोई मसला आ गया, तो आप वही काम 40-50 मिनट में कर पाओगे। तो मतलब 10x faster आप कह सकते हैं इसको नोटपैड से, किसी भी आईडी को। तो सवाल आता है कि बेस्ट आईडी कौन सी है, बेस्ट सॉफ्टवेयर कौन सा है जिसमें हम कोडिंग करें। देखिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं, बहुत सारे फंक्शंस हैं, पर हम जो यूज़ करेंगे वो होगा विजुअल स्टूडियो कोड। माइक्रोसॉफ्ट का ये है, माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो कोड। तमाम बेहतरीन सॉफ्टवेयर है, हर वीक इसकी अपडेट आती रहती है मोस्टली, और हर चीज़ इसमें, हर चीज़ आपको अवेलेबल दी जा रही है। मतलब इसमें आपको कोडिंग, अगर आप थोड़ा छोटा सा कोड लिखोगे, आ गया कोड आपको सजेशन में लिख के मिल जाएगा, आपको ज़्यादा लिखना नहीं पड़ता, कोड याद नहीं रखने पड़ते, एरर्स में आपको सजेशन दे रहा होता है, हेल्प दे रहा होता है। तो बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर है, मैंने और भी यूज़ किए हैं, पर मेरे हिसाब में इसका कोई भी मतलब मद्दे मुकाबले नहीं है। तो आप इसको यूज़ करें, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो अब इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना, ये देख लें मैं आपको कह रहा हूँ विजुअल स्टूडियो कोड हम यूज़ करेंगे। ऐसा नहीं कि आप विजुअल स्टूडियो जाके डाउनलोड कर लें, विजुअल स्टूडियो एक अलग चीज़ है, उसको अभी हम यूज़ नहीं कर रहे, हम यूज़ कर रहे हैं विजुअल स्टूडियो कोड को। तो ये डिफरेंस है इनमें, ये अलग चीज़ें हैं, ठीक है। आपने विजुअल स्टूडियो कोड डाउनलोड करना है, अगर डाउनलोड करना नहीं आ रहा आपको, अगर आता है तो कर लें, नहीं आता तो हम कल जब डाउनलोड करके उसको यूज़ करेंगे तो आपको आ जाएगा। मैं कल डाउनलोड करना सिखाऊंगा भी सही, उसकी सेटिंग्स भी आपको बताऊंगा। सो बैक एंड लैंग्वेजेस हम जो पढ़ेंगे, फ्रंट एंड तो हमने देख ली, जो बैक एंड इस कोर्स में हम पढ़ेंगे वो होगी PHP, Node.js, Python। और इनके फ्रेमवर्क जो हम यूज़ करेंगे आगे वो होंगे एक्सप्रेस, फ्लास्क, डिजेंगो और फ्लास्क पाइथन के लिए। अब ये फ्रेमवर्क्स क्या हैं, बैक एंड लैंग्वेजेस क्या हैं, इनसे क्या होगा, फिलहाल इनको स्किप कर दें। मैं आपको जस्ट बता रहा हूँ कि ये लैंग्वेजेस हम पढ़ेंगे ताकि आपको आइडिया कि कौन सी लैंग्वेज सर पढ़ाने वाले हैं आगे। अगर नहीं समझ में आ रही कोई बात नहीं, आगे हम इनको डिटेल में पढ़ेंगे। फ्रेमवर्क्स क्या हैं इनको फिलहाल छोड़ दें। CSS के जो हम फ्रेमवर्क्स पढ़ेंगे वो होंगे बूटस्ट्रैप और टेलविंड। देखिए फ्रेमवर्क्स कुछ ऐसी, मैं आपको इन शॉर्ट बता दूं, ऐसी चीज़ होती है कि आपको हर चीज़ बनी बनाई कोड हुई मिल जाती है, आप जस्ट पेस्ट करते हैं वो आपकी वेबसाइट में आ जाती है, पर उससे आप डेवलपर नहीं बन जाते, फिर वो आपके लिए काफ़ी नुकसान देता है। तो आपको शुरुआत में फ्रेमवर्क्स की तरफ जाना भी नहीं है, पर हम जब पूरा आपको सिखा देंगे, डेवलपर बना देंगे, उसके बाद आपको ये सिखाएंगे कि आप फास्ट काम इससे कर सकें। पर जब ज़रूरत पड़े तो आप खुद से भी चीज़ें बना सकें, ये नहीं कि जब आप खुद की चीज़ बनाने की बात आए तो आपको मुझे तो आती नहीं, मैं तो फ्रेमवर्क्स यूज़ करता हूँ, तो ये चीज़ नहीं करनी। स्विच टू फ्रेमवर्क्स, जब आप अच्छे डेवलपर बन जाते हैं, हर चीज़ आपको खुद से बनानी आ जाती है, हर लैंग्वेज आ जाती है, तो फिर आप फ्रेमवर्क्स पे स्विच करें। एंगुलर हो गया, Vue.js, React, इस तरह के आप फ्रेमवर्क्स यूज़ कर सकते हैं, पर आपको बेसिक्स अच्छे से आने चाहिए वेब डेवलपमेंट के।
डेटाबेस के लिए हम क्या क्या यूज़ करेंगे? PHP में हम अगर PHP use कर रहे हैं तो हम MySQL use करेंगे। अगर Node.js हम यूज़ कर रहे हैं बैकएंड में तो हम डेटाबेस के लिए MongoDB use करेंगे, और बैकएंड में अगर हम Python use कर रहे हैं तो SQLite हम यूज़ करेंगे डेटाबेस के लिए। सो ये हम आगे डिसाइड करेंगे जब हम वेबसाइट बनाएंगे। Not recommended, ये चीज़ें आपने कभी नहीं करनी, ये चीज़ें इस पूरे कोर्स में आपने फॉलो करनी है। काइंडली इन चीज़ों को थोड़ा ध्यान से समझिएगा, गौर से सुनिएगा मेरी बात को। Don't consider frameworks as a beginner. जब आप बिगिनर हो अपनी वेबसाइट बनाते टाइम फ्रेमवर्क्स को हाथ भी नहीं लगाना। जब आपको कुछ नहीं आता तो फिलहाल फ्रेमवर्क्स के पास जाना भी नहीं। ऐसा नहीं होगा आप सर्च करके डाउनलोड करके यूज़ कर रहे हो, आपका ही नुकसान होगा, आपको डेवलपिंग नहीं आएगी। कल को क्लाइंट ने आके अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कह दिया कि मुझे इस टाइप का व्यू चाहिए, इस टाइप का बटन चाहिए अपने वेबसाइट में, और आपको नहीं मिला फ्रेमवर्क में तो आप फंस जाओगे। तो आप पहले खुद से बनाना सीख लो, फिर फास्ट काम के लिए आप आगे इसको आपको यूज़ करना सिखाए जाएंगे, पर फिलहाल इसको आप इनसे दूर रहें। Do not consider website builders. Website builders को भी आपने यूज़ नहीं करना, कतई यूज़ नहीं करना। Wix.com इस टाइप के जो मतलब होते हैं बिल्डर, तो इनसे अवॉइड करें, बचें इनसे। बहुत सारे ऐसे बिल्डर हैं, इनसे इनको यूज़ नहीं करना आपने। आपने खुद से हर चीज़ डेवलप करनी है, खुद से बनानी है, एक परफेक्ट आपको डेवलपर बनना है। Don't look at third party libraries like JS और jQuery, they are great but not for beginners. जो आपके JS है या jQuery है, इन लाइब्रेरीज को भी यूज़ नहीं करना, इनसे भी बनी बनी कोडिंग टाइप की चीज़ें आपको मिलती हैं, पर ये बहुत अच्छी हैं, ये नहीं कह रहा कि गलत हैं, हम इनको बहुत अच्छे से यूज़ करेंगे, बहुत बेहतरीन चीज़ें हैं हमारे लिए, पर अभी बिगिनर्स के लिए ये चीज़ नहीं है, ये बिगिनर्स के लिए उनको उल्टा ख़राब कर देती है, तो इनको आपने यूज़ नहीं करना। ऐसा नहीं हो कि आप इस कोर्स के दौरान कहीं और किसी यूट्यूब पे शॉर्ट वीडियो देखो कि इससे ये फ़ौरन हो जाता है, तो आप कोडिंग में कहो मेहनत नहीं करता मैं इसे बना लेता हूँ, तो इससे आपका ही नुकसान है, ये आपको यूज़ नहीं करना। Don't try these three things as a beginner. ये तीनों चीज़ें आपको बिगिनर्स के रूप में नहीं करनी, स्ट्रिक्टली मैं मना कर रहा हूँ, इस कोर्स में ये चीज़ें आप नहीं करना अगर अच्छे डेवलपर बनना चाहते हो तो। वेबसाइट की टाइप्स कितनी होती हैं? दो टाइप्स होती हैं। Website with only front end languages are static website. Jin website का सिर्फ फ्रंट एंड डिज़ाइन किया गया हो, जैसे कि HTML, CSS वगैरह, तो वो उनको कहा जाता है स्टैटिक वेबसाइट। जिन वेबसाइट्स में फ्रंट एंड भी हो और बैक एंड भी हो, मतलब जिनमें PHP back and में PHP इस टाइप की लैंग्वेजेस यूज़ हो और फ्रंट एंड में HTML CSS use हो, तो उनको कहते हैं डायनामिक वेबसाइट। जिनमें दोनों हो तो डायनामिक वेबसाइट्स होते हैं वो। आपको कुछ टिप्स दूंगा मैं। हमेशा इंस्पिरेशन लें, दूसरों की वेबसाइट्स को जाके देखें और उनको नोट करें, उनमें क्या खूबसूरत चीज़ें हैं, उनसे इंस्पिरेशन लें, उनको नोट करें, कॉपी नहीं करने का कह रहा, उनको समझें, उनकी चीज़ें नोट करें, कॉपी नहीं कीजिएगा। Graphic designing skill will help you here. अगर आपको ग्राफिक डिज़ाइनिंग आती है तो यहाँ पर आपको बहुत हेल्प देगी डिज़ाइनिंग, क्योंकि डिज़ाइनिंग आइडियाज़ डिज़ाइनिंग से ही आते हैं। अगर आप अच्छे डिज़ाइनर हो तो आप अच्छी वेबसाइट्स डिज़ाइन करोगे।
ठीक है। Note there is a no connection between web designing and web development. कोई भी कनेक्शन नहीं है वेब डिजाइनिंग का वेब डेवलपमेंट से। ये नहीं, ज़रूरी नहीं कि आप अच्छे डेवलपर हो तो आपको अच्छी वेबसाइट डिज़ाइन करना आता होना चाहिए। आपको डिज़ाइनिंग के लिए कुछ डिज़ाइनिंग के कॉन्सेप्ट पढ़ने पड़ते हैं, तो इसलिए मैं कह रहा था ग्राफिक डिज़ाइनिंग इसके लिए यहाँ पे हेल्प करेगी। पर कोई बात नहीं है, आप फिलहाल डेवलपिंग सीख जाओ, डिज़ाइनिंग कोई बड़ा मसला नहीं है, वेबसाइट डिज़ाइनिंग हो जाती है, कोई इशू नहीं है, पर आपको डेवलपिंग आनी चाहिए, हार्ड वो चीज़ है। वेबसाइट टूल्स जो हम इस कोर्स में यूज़ करेंगे, unsplash.com images के लिए हम यूज़ करेंगे डाउनलोड करने के लिए, फ्री इमेजेस, इन पे कोई कॉपीराइट नहीं होता। पिक्साबे भी HD backgrounds के लिए हम यूज़ करेंगे, इससे इमेजेस डाउनलोड करेंगे, ये भी कॉपीराइट फ्री है। तो ये हम दोनों वेबसाइट्स यूज़ करेंगे, आप भी करें और इनको इस कोर्स में आप यूज़ कीजिएगा। रेस्ट API क्या है, फिलहाल इसको छोड़ दें, पर हम आगे इसको यूज़ करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ये टूल हम यूज़ करेंगे। फ्री HTML5, यहाँ पर आपको रेडीमेड वेबसाइट, बनी बनाई वेबसाइट्स मिल जाती हैं, आगे इनको हम यूज़ करेंगे। UX wing, ये वेबसाइट आइकॉन डाउनलोड करने के लिए होती है, आइकॉन वेबसाइट्स में लगाने के लिए, तो ये भी आपको फ्री में मिल जाती है। htmlcheatsheet.com, ये तमाम बेहतरीन वेबसाइट है। आज आप इस वेबसाइट को खोल के ज़रूर देखिएगा, जाके सर्च कीजिएगा htmlcheatsheet.com। यहाँ पे आपको फॉन्ट्स, कलर्स, हर चीज़ बनी बनाई मिल जाती है, बेहतरीन चीज़ है। और गिटहब ये एक बड़े लेवल की चीज़ है, इसको हम जब आएंगे तो स्टडी करेंगे, पर ये टूल्स हम यूज़ करने वाले हैं, आपको मैं थोड़ा सा इंट्रो दे रहा हूँ। सो ये थी आज हमारे कोर्स की एक आउटलाइन जो हम इस कोर्स में स्टडी करने वाले हैं। I know कि आपको अभी थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा होगा, पता नहीं क्या चीज़ सर बता रहे हैं, हमें तो कुछ समझ ही नहीं आया, सर के ऊपर से चला गया, सर ने क्या पढ़ाया कुछ समझ में नहीं आ रहा था। देखें, मुझे बताना ज़रूरी था क्योंकि इसमें काफ़ी अल्टरनेटिव हैं, कोई बैक एंड में कोई लैंग्वेज यूज़ कर रहा होता है, कोई कोई यूज़ कर रहा होता है, तो मैंने जो चीज़ें यूज़ करनी है मैंने वो बता दी, ताकि जो स्टूडेंट कुछ जानते हैं डेवलपमेंट के बारे में वो पूछ रहे थे सर आप कौन सी चीज़ें पढ़ाएंगे कौन सी नहीं पढ़ाएंगे, तो कंप्लीट एक रोड मैप आपको मैंने बता दिया है, ठीक है। तो अब इंशाल्लाह जब हम इनको क्लास वाइज कल से स्टडी करना शुरू करेंगे, प्रैक्टिकल कल से प्रैक्टिकल होगा, थ्योरी आज ही थी, कल से अब प्रैक्टिकल ही होगा, तो फिर आप खुद कहेंगे कि सर वाकई ये बहुत ईजी है, इतना मुश्किल काम नहीं है। तो कल से आपने रेगुलर क्लासेस को देखना है, तो आपको इससे फ़ायदा मिलेगा। और एक और चीज़ देखें, ये नहीं कि आपने इसको हार्ड समझ के इससे जितना प्रैक्टिस करेंगे, कल से जो लेसन मिलेंगे आप उस पर प्रैक्टिस करें, आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। हमारा इस कोर्स का जो मेन गोल है, वेब डेवलपमेंट पूरी कंप्लीट आपको सिखा के फुल स्टैक डेवलपर जब बन जाएंगे तो हम फिर यूट्यूब पर अपने RPA development सिखाएंगे, जिसकी आजकल पूरे वर्ल्ड में डिमांड है और बहुत हाई डिमांड स्किल है, हाई पेइंग स्किल है, जिसमें पैसा भी बहुत है और डिमांड भी बहुत है और कंपटीशन बहुत कम है। तो बहुत हार्ड स्किल है, पर इंशाल्लाह आप सबको हम सिखाएंगे, यूट्यूब पर ही सिखाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। और इंशाल्लाह आपको वो जब आप RPA developer बन जाएंगे तो आपकी लाइफ सेट हो जाएगी, करियर सेट करने वाली फील्ड है, यकीन रखना। आप मतलब इमेजिन नहीं कर सकते कि कितनी बड़ी फील्ड है। सो इंशाल्लाह आप सबसे अब कल मुलाकात होगी। कोई भी आपको इस कोर्स के कंटेंट्स के रिगार्डिंग क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल पर आ गए तो सब्सक्राइब कर लें। हम इस चैनल पे ऑलरेडी एक्सेल का कोर्स और हम फाइवर का कोर्स करा चुके हैं, आप जाके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। और अब वेब डेवलपमेंट का कोर्स हमने शुरू किया है, तो इंशाल्लाह इस पे कोर्सेज और वैल्यूएबल कंटेंट आपको मिलता रहेगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, कमेंट ज़रूर करें आपको वीडियो कैसी लगी, क्वेश्चन हो तो कमेंट करें, क्वेश्चन नहीं भी है तो हमारे कैसी लगी आज आपको आज ये पहली क्लास, तो ये ज़रूर बताएं। तो इंशाल्लाह आप सबसे अब कल मुलाकात होगी कल की क्लास में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।